तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं Amazon और Flipkart की sales चार्ट हो चुगी और जैसा मैंने आपको promise किया था कि sales के टाइम में मैं बहुत सारी latest smartwatch इसकी वीडियो लाने वाला हूँ जूकि आप लोगों के लिए best buying option हो सकती है तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेया हूँ Firebolt की latest sole smartwatch जूकि लक्स edition की smartwatch है और आपको ये मिल रहे है सिर्फ 1999 के special launch offer पे सबसे amazing बात ये है कि 1999 पे भी आपको additional discount मिल सकता है sale के time पे तो नीचे आपको best buying link मिल जाएगा इस वीडियो के बाद आप जाके इसको check out कर सकते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको इसका detailed review दिखाने वालों चाहे वो इसकी build quality और design हो watch UI हो, app interface हो या फिर end में इसके health sensors की accuracy की ओना हो तो बिलकुल detailed वीडियो होने वीडियो हो तो बने रहे है वीडियो के end तक और अगर आपने भी तरह tech manzil को subscribe नहीं है तो जरूर कर लिजे क्योंकि इसके बाद भी best smartwatches under 2000, top 5 best smartwatches और latest launch इसकी धड़ा धड़ वीडियो आने वा है कि सारे basic health sensors, 120 से भी ज्यादा sports mode, made in India smartwatch, bluetooth calling, AI voice assistant, rotating crown और metal edition मिल रहा है आपको 90.99 के price point पर जो की बहुत amazing बात है, overall अगर box cover view देखे तो यहाँ पर आपको side में कुछ features दिख जाएंगे, key highlights मिल जाएंगे, लेकिन obviously अभी आपको इसकी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आपको इसके सारे features बताने वाला हूँ, तो अभी जल्दी से देख लिए थे क्या क बात ही, ज्यादा rich look की लग रही है, build quality काफी awesome है, जिसको आगे हम discuss करेंगे, detail में, आगे अगर box contents की बात करेंगे तो इस बार यहाँ पर आपको एक mini box देखने को मिल जाते है, इसमें काफी अच्छी packaging में आपको सारा paper work और subscriptions मिल जाती है, उसी के साथ-साथ यहाँ पर आप 1999 के price point पे मिल रही है, back side में आपको single button design मिल जाता है, जहाँ पर fireboard की branding है, सारे sensors, charging port और dual button design आपको right side में मिल जागा है, जिसमें आपको working ground भी देखने को मिल रहा है, इतने कम price point पे, मेरे साब से front पे जो dial की look है, वो बहुत ज्यादा awesome है, और मेरे साब से straps की quality भी काफी अच सबसे impressive चीज जो है, वो है दोस्तों, इसका working ground इसकी build quality बहुत ही ज्यादा awesome लग रही है, काफी अच्छे से ticking crown है आपे, और एक एक बार जब भी आप rotate करते हैं, आपको proper functioning इसकी feel होने वाली है, तो अब अगर बात करें इसकी display की quality की, तो 1.32 inches के display में brightness काफी ज्यादा अच् सबसे पहले आपको activity tracker और सारे basic health sensors दिख जाएंगे, along with weather update, और right swipe करते हैं, आपको main menu दिख जागा, जिसके बारे में आगे हम अभी discuss करना ही वाले है, नीचे swipe करते हैं, आपको basic shortcut बार दिख जागा, जहाँ पे settings, date वगरा दिख जाती है, और उपर swipe करते हैं, आपको notification बार दिख सकते हैं, उपर वले button से में back और power on और power off कर ले तो screen को, और नीचे वले button से आपको shortcut देखने को मिल जाएंगे, जहाँ आपको 120 से भी ज्यादा category wise divided sports mode मिल जाएंगे, ज्योंकि बहुत sufficient रहने वाले है, अब अगर बात करें main menu की, तो जैसा आप देख सकते हैं, सबसे पहले आपको activity tracker मिल जाएंगे, सारे basic health sensors मिल जाएंगे, phone call का feature आपको built in smart watch में मिलता है, क्योंकि Bluetooth calling smart watch है, साथ ही साथ exercise mode में आपको अलड़ी दिखा, चुको 120 plus ज्यादा sports mode है, उसके साथ साथ weather update, shutter, player, सारे ऐसे basic features मिल जाते हैं, जो आप एक smart watch में expect करते हैं, उसी के साथ सा पाती है कि calculator का feature भी मिल जाता है, जो कि बहुत जादा helpful रहता है, उसके अलावा यहाँ पे आपको dedicated games भी मिल जाती है, smart watch में जिसको आप time pass के लिए enjoy कर सकते हैं, और मेरे साथ से screen का resolution काफी ज्यादा crisp और clear है, आगे अगे अगर बात करें main menu की, तो यहाँ पे आपको settings देख और restart के option मिल जाती है, और overall मुझे इसका UI बहुत smooth लगा है, just because of this working crown and build quality, अगे बात करें smart watch के battery backup की, तो उसने मुझे काफी जादा impressed किया, क्योंकि जैसा आप देखी सकते है, screen time आप easily adjust कर सकते है, जिस वज़े से smart watch का battery backup काफी enhanced हो जाता है, उसी के साथ साथ अगरा Bluetooth calling और AI voice assistant काफी aggressively use करते है, brightness भी बहुत जादा high रखते है, तो भी smart watch बड़े RAM से 3-4 दिन चल जाती है, और normal use में तो 5-6 दिन भी चल जाएगी, finally अगर बात करें इसके health sensors की accuracy की, तो एक चीज़ काफी अच्छी है कि ये smart watch हवा में reading बिल्कुल भी नहीं दिखाती, overall accuracy काफी decenter, pedometer जिस पर आपको working around 1.32 inches का amazing HD display जिसमे pixel resolution काफी अच्छा है, brightness screen की काफी अच्छी है, सारे basic features मिल जाते है, जैसे की calling बगेरा, और build quality के मामले में एक number smart watch है, कोई भी देखके ये नहीं कह सकता है, कि ये under 2000 के price point पर मिल रही है, तो अगर आप इस smart watch को buy करना चाते है, तो नीचे इसक चल रही है, तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, मिलते नेक्ट वीडियो में, थांक्यू दोस्तों